Hello everyone, welcome to my YouTube channel Varuna English concept. मैं विनोद लेके आता हूँ इंग्लिश ग्रामर से जुड़े वीडियोज को। ये वीडियो भी इंग्लिश ग्रामर की है जिसमें हम नरेशन के एक्सरसाइज को करेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक और बताइए आपने कितना स्कोर किया। अच्छा स्कोर करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए वीडियो के लिंक पे क्लिक कर नरेशन के प्रीवियस वीडियो को ज़रूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सबसे ज़बरदस्त सीरीज को। आप भी हमारे साथ एक्सरसाइज को कीजिएगा और बताइएगा आपने कितना स्कोर किया। कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपने स्कोर को लिखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और इस वीडियो में हम लोग नरेशन के Exercise part 1 की बात करेंगे, जिसमें हमने रिपोर्टेड स्पीच के असर्टिव सेंटेंस को लिया है, जैसा कि इसके ऊपर मैंने कई वीडियो को बनाया है। तो अगर आप भी अच्छा स्कोर करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपसे यही रिक्वेस्ट करेंगे कि वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जो भी लिंक इसके दिए गए हैं इसको आप पहले ज़रूर देखिए, इसके बाद आप भी अच्छा स्कोर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और सबसे हमारा, हमारा पहला क्वेश्चन है कि they said to me you are an intelligent boy. इसमें जो फर्स्ट, अ, क्वेश्चन है they said to me you are an intelligent boy, इसमें ज़रा ध्यान दीजिएगा कि जो रिपोर्टिंग वर्ब है क्या ये प्रेजेंट में है या पास्ट में है। तो हमें पता है कि जो सैड होता है वो रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट की होती है। तो जब भी रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में होती है तो हमारा रिपोर्टेड स्पीच का जो भी सेंटेंस होता है वो चेंज हो जाता है। यानी जब भी direct को indirect speech में हम चेंज करते हैं तो रिपोर्टेड स्पीच के टेंस में परिवर्तन किया जाता है उस सिचुएशन में जब रिपोर्टिंग वर्ब हमारी किस में हो, पास्ट टेंस में हो। तो इसके अलावा एक बात और कि इस समय जो सैड टू है, सैड टू को हमें पता है कि टोल्ड में चेंज किया जाता है। तो जो हमारा बी ऑप्शन है ये बी ऑप्शन होगा नहीं, क्योंकि इसमें देखिए जो सैड है ये सैड टू उसी तरह बिल्कुल लिखा गया है, जबकि ऐसा होता नहीं है। और एक ऑप्शन हमारे पास जो और है आस्क्ड मी। आस्क्ड मी तब होता है जब रिपोर्टेड स्पीच में इंट्रोगेटिव सेंटेंस का यूज किया गया है, लेकिन हमारा रिपोर्टेड स्पीच का जो सेंटेंस है ये तो असर्टिव सेंटेंस है, जबकि असर्टिव सेंटेंस में कुछ ऐसा नहीं होता। तो हमारा तो पहले दो ऑप्शन पहले ही ख़त्म। अब ए और बी दो, ए और सी, सॉरी ए और सी दो ऑप्शन है, इसमें से जो भी ऑप्शन करेक्ट होगा उसको हम देखते हैं। तो पहले चलिए इसको चेंज करते हैं। तो हमें पता है कि they said to me, यानी जब भी रिपोर्टिंग वर्ब सैड टू हो तो उसे टोल्ड में चेंज किया था, तो ये हमारा बनेगा they told me, commas को हटाएंगे दैट लगेगा। They told me that, you second person है, मी के अनुसार चेंज होगा। मी एक ऑब्जेक्टिव केस है, जब सब्जेक्ट की जगह पे इसको यूज किया जाएगा तो मी का सब्जेक्टिव केस जो होता है वो होता है आई। चेंज सेंटेंस के टेंस में किया जाएगा तो ये प्रेजेंट का है, जब भी प्रेजेंट को चेंज करेंगे तो ये पास्ट में चेंज होगा।
तो सिंपल प्रेजेंट सेंटेंस है, ये चेंज होगा सिंपल पास्ट में। तो हमारा सेंटेंस बनेगा कुछ ऐसा कि they told me that I was an intelligent boy. तो हमारा करेक्ट ऑप्शन जो है वो ऑप्शन सी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गौतम सैड किरण। यहाँ पे एक बात ध्यान दीजिएगा कि ये जो किरण वर्ड है ये एक संबोधन के रूप में आया, यानी Gautam said Kiran I am thankful to you. तो इसमें जो रिपोर्टेड स्पीच है, रिपोर्टेड स्पीच में जो ये किरण वर्ड है ये एक संबोधन के रूप में आया है और ये किरण एक नाउन वर्ड है। तो जब भी अगर रिपोर्टेड स्पीच में कोई नाउन अगर संबोधन के रूप में आया हो तो रिपोर्टेड स्पीच के इस संबोधन वाले वर्ड को हम रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट मान लेंगे। ये रिपोर्टिंग वर्ब का हमारा ऑब्जेक्ट होगा। तो जब ये किरण यानी ये जो नाउन वर्ड है किरण है, जब ये रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट होगा तो कुछ सेंटेंस हमारा ऐसे बनेगा कि Gautam said to Kiran I am thankful to you. तो ये चेंज होगा। तो जब इसको इस indirect speech में चेंज करेंगे तो हमारा बनेगा सेंटेंस गौतम सैड टू को चेंज करेंगे टोल्ड में, जबकि ऑप्शन ए में बिल्कुल ऐसा किया नहीं गया, इसलिए ऑप्शन ए रॉन्ग है। ऑप्शन बी है गौतम सैड टू किरण, यानी Gautam told Kiran, said to को टोल्ड में चेंज करेंगे, कामाज को हटाएंगे और कंजक्शन that का यूज होगा। आई जो है ये आई फर्स्ट पर्सन है, तो गौतम के अकॉर्डिंग यानी रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होगा, तो यहाँ पे ही होगा। बाकी जो सेंटेंस है ये प्रेजेंट का था, इसको हमने पास्ट में भी चेंज किया गया है। तो होगा Gautam told Kiran that he was thankful to you. जो है ये you object है और हमको पता है कि जो 123 यानी सन बटा के 123 जो हमने रूल बताया था, इसमें यू जो है ये सेकेंड पर्सन का ऑब्जेक्ट है, तो ये चेंज होगा किरण के अकॉर्डिंग, किरण के अकॉर्डिंग चेंज होगा। तो किरण के अकॉर्डिंग जो ऑब्जेक्ट होगा हमारा कौन सा होगा, हर। तो बी ऑप्शन बिल्कुल हमें करेक्ट लग रहा है, Gautam told Kiran that he was thankful to her. हाँ ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। थर्ड क्वेश्चन है Hari said to his father it is raining today. इसमें जो रिपोर्टिंग वर्ब है ये भी पास्ट की है और ये जो हमारा रिपोर्टेड स्पीच है ये भी प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है। तो ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है, तो जब भी इसको indirect speech में चेंज करेंगे तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस का जो सेंटेंस होता है वो पास्ट कंटिन्यूअस में चेंज हो जाता है। तो इसको चेंज करेंगे तो हमारा बनेगा ऑप्शन ए, पहले देखते हैं, लिखा है Hari told his father that it was raining that day.
Option A he option A correct है। ऑप्शन बी में जो दिया है Hari told his father that was that it was raining today. Today जो है ये पता है ना कि टुडे जो वर्ड होता है इसको direct से indirect speech में चेंज करने पे हम इसे that day में चेंज कर देते हैं, तो बी ऑप्शन करेक्ट नहीं है। सी ऑप्शन भी बिल्कुल रॉन्ग है क्योंकि यहाँ पे जो है सैड ये टोल्ड में चेंज नहीं किया गया है। और फोर्थ जो ऑप्शन है टुडे, यहाँ भी टुडे को नहीं चेंज किया गया है, तो जो ऑप्शन ए है यही हमारा बिल्कुल करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन फोर्थ है Mohan said I have done this work. Question number four में जो रिपोर्टेड स्पीच का सेंटेंस है ये है present perfect, present perfect tense. तो जब इसको direct से indirect speech में चेंज करेंगे तो सेंटेंस में जो रिपोर्टेड स्पीच का टेंस है वो प्रेजेंट से पास्ट परफेक्ट में चेंज हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं ऑप्शन पे। ऑप्शन ने लिखा है कि Mohan said that he has done that work. इसमें जो सब्जेक्ट है ही, ही के बाद जो वर्ब यूज किया गया है, जबकि ये प्रेजेंट का ही वर्ब है, ये बिल्कुल करेक्ट नहीं है क्योंकि यहाँ पे हमें प्रेजेंट परफेक्ट को पास्ट परफेक्ट टेंस में चेंज करना है और जब भी पास्ट परफेक्ट में चेंज करेंगे तो हैज या हैव का यूज नहीं किया जाता है। प्रेजेंट परफेक्ट में हैज या हैव का यूज किया जाता है, जबकि पास्ट में हैड का यूज किया जाता है, इसलिए ये ऑप्शन ए बिल्कुल रॉन्ग है। सेकेंड ऑप्शन लिखा है कि Mohan said that he had done this work, ये this work है, जबकि रिपोर्टेड स्पीच में this work जो होता है उसको हम that work में चेंज करते हैं। तो ये जो ऑप्शन है ये बी बी, बी भी रॉन्ग है, ए भी रॉन्ग है, बी भी रॉन्ग है। सी ऑप्शन लिखा है Mohan said that he had done that work, ये ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है क्योंकि यहाँ पे जो प्रेजेंट परफेक्ट था वो पास्ट परफेक्ट में भी चेंज कर दिया गया है और that work जो है ये this work जो होता है वो दिस जो वर्ड होता है वो दैट में चेंज हो जाता है। तो दिस को जब हम दैट में चेंज करेंगे तो हो जाएगा that work. Option C correct है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। और क्वेश्चन फाइव है the teacher said the earth is round. इसमें ध्यान दीजिएगा कि ये जो रिपोर्टेड स्पीच का सेंटेंस लिखा है the earth is round, ये जो रिपोर्टेड स्पीच है ये तो हम देख लिया कि ये प्रेजेंट में है और रिपोर्टिंग वर्ब साइड पास्ट में है, तो ऐसा हमें लगेगा कि हमें रिपोर्टेड स्पीच के टेंस को पास्ट में चेंज कर देना चाहिए, लेकिन बिल्कुल ये गलत है क्योंकि जब भी रिपोर्टेड स्पीच में अगर किसी अगर रिपोर्टेड स्पीच में किसी यूनिवर्सल ट्रूथ, हैबिचुअल एक्शन या फिर किसी फैक्ट की बात की गई हो तो रिपोर्टेड स्पीच के टेंस में परिवर्तन नहीं किया जाता है।
तो ये जो रिपोर्टेड स्पीच का सेंटेंस है the earth is round, ये चेंज होने वाला नहीं है। तो ये बनेगा the teacher said that the earth is round. Option A जो है ये करेक्ट है, क्योंकि ऑप्शन बी में वाज का यूज किया गया है जो कि चेंज कर दिया जाएगा, चेंज कर दिया गया है टेंस में, जबकि ऐसा होता नहीं है। जब भी हमारा रिपोर्टेड स्पीच में यूनिवर्सल ट्रूथ, मैथमेटिक फैक्ट या कोई भी फैक्ट हो या फिर हैबिचुअल एक्शन की बात की गई हो या प्रोवर्ब्स हो, तो ये बी ऑप्शन रॉन्ग है, सी ऑप्शन भी रॉन्ग है क्योंकि इसमें भी टेंस को चेंज कर दिया गया है, फोर्थ ऑप्शन भी रॉन्ग है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि the teacher said to Reena I will turn you out of the class if you commit this offence again. इसमें देखिएगा जो रिपोर्टेड स्पीच है इसमें दो क्लाज को शामिल किया गया, एक है if clause और एक है मेन क्लाज। तो जब भी अगर रिपोर्टेड स्पीच में अगर ऐसे सेंटेंस आए जिसमें दो क्लाज को if, when या फिर आफ्टर या बिफोर से ज्वाइन किया गया हो तो वही जनरल रूल्स का यूज करेंगे, इसमें बहुत ज़्यादा परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इसको जब चेंज किया जाएगा तो ये होगा कि द टीचर सेड टू को हम चेंज करेंगे टोल्ड में, तो बनेगा the teacher told Reena. I जो है ये फर्स्ट पर्सन है, चेंज होगा टीचर के अकॉर्डिंग। यहाँ पे होगा हमारा सब्जेक्ट जो प्रोनाउन होगा वो होगा ही, क्योंकि टीचर एक मैस्कुलिन जेंडर का नाउन है। तो होगा the teacher told Reena, the teacher told Reena that he, will को हम चेंज करते हैं कि इसमें direct से indirect speech में चेंज करने पे विल को वुड में चेंज किया जाता है। तो the teacher said, uh, told Reena that he would turn, you जो है ये you second person है तो रीना के अकॉर्डिंग चेंज होगा, यू रीना के अकॉर्डिंग चेंज होगा तो रीना के लिए हम कौन सा ऑब्जेक्टिव केस का प्रोनाउन लेंगे, हर। तो बनेगा the teacher told Reena that he would turn her out of the class. If you जो है ये सेकेंड पर्सन है, रीना के अकॉर्डिंग चेंज होगा तो यहाँ भी क्या होगा, यू को सी में चेंज करेंगे। तो यहाँ पे देखिए जो ऑप्शन है इसमें कुछ ऐसा लिखा है कि सेड टू को टोल्ड में ना चेंज करके थ्रेटेन में चेंज किया है, ये पूरे ऑप्शन में, इसलिए हमें कोई घबराने की जरूरत नहीं है कि यहाँ पे टोल्ड क्यों नहीं दिखाई दे रहा, क्योंकि पूरे ऑप्शन में उसने सेड टू को किसमें चेंज किया है, थ्रेटेंड में। तो बनेगा the teacher threatened Reena that he would turn her out of the class if she. देखिए if class जो था ये सिंपल प्रेजेंट का था, तो सिंपल प्रेजेंट को हम किसमें चेंज करते हैं, सिंपल पास्ट में, तो हो जाएगा if she committed this को चेंज करेंगे दैट में ऑफेंस अगेन। तो ऑप्शन ए बिल्कुल राइट है, यानी ऑप्शन ए इसके लिए बिल्कुल करेक्ट होगा कि the teacher threatened Reena that he would turn her out of the class if she committed that offence again.
चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन लिखा है कि Hari told Ram, Hari told Ram that he was lazy. इसमें देखिएगा जो ये सेंटेंस है ये direct का ना होके ये indirect speech का है, तो इसको हम चेंज करेंगे indirect से direct speech में, जबकि हम पहले चेंज करते थे direct को indirect speech में, लेकिन ये हर बार ऐसा होता नहीं है, कभी-कभी indirect को भी indirect, indirect को भी direct speech में चेंज करने के लिए दे दिया जाता है। तो इसको जब चेंज करेंगे तो देखिए सबसे पहले हम रिपोर्टिंग वर्ब पे आते हैं। रिपोर्टिंग वर्ब जो भी होगी वो हमारी direct speech में हेल्प करने में मदद करेगी। तो टोल्ड जो है ये टोल्ड तभी चेंज होता है जब रिपोर्टिंग वर्ब क्या होती है, सैड होती है। तो जो ऑप्शन ए लिखा है ये टोल्ड ही लिखा है, जबकि कुछ ऐसा होता नहीं कि टोल्ड को टोल्ड में चेंज करें। तो option A, option A wrong है। चलिए ऑप्शन बी पे देखते हैं। ऑप्शन बी लिखा है Hari said Ram you are lazy. Option B जो है ये ऑप्शन बी करेक्ट लग रहा है, लेकिन आगे चलिए देखते हैं कुछ और ऑप्शन बी हैं क्या जो इससे भी करेक्ट हों। तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है ये ऑप्शन सी तो वैसे ही रॉन्ग है क्योंकि टोल को टोल में छोड़ दिया गया। यहाँ पे डी जो है Hari said to Ram you are lazy, D option जो है ये देखिए टोल जो था ये सैड टू में चेंज किया गया है और उसका जो ऑब्जेक्ट है वो राम है, इसलिए ऑप्शन डी जो है ये बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ बढ़ते हैं। Sorry question number eight, question number eight है he said Kashmir is in the north of India. तो इसमें देखिएगा जो रिपोर्टिंग वर्ब है ये हमको पास्ट में दिखाई पड़ रही है, जो रिपोर्टेड स्पीच है ये भी प्रेजेंट का दिखाई पड़ रहा है। तो ऐसे हमको लग रहा होगा कि हम इसको करेंगे क्या कि direct से जब indirect speech में चेंज करेंगे तो कश्मीर इज को कश्मीर वाज में चेंज करेंगे। जैसा कि हमने ऐसा पढ़ा भी है कि रिपोर्टेड स्पीच के टेंस को प्रेजेंट को पास्ट में चेंज कर देते हैं, लेकिन इसमें ऐसा नहीं करेंगे, बिल्कुल ऐसा नहीं किया जाएगा, क्योंकि जो Kashmir is in the north of India, ये जो रिपोर्टेड स्पीच का पूरा स्टेटमेंट लिखा है ये बिल्कुल ट्रूथ है, और कभी भी ट्रूथनेस वाली बात हो यानी सच्चाई वाली बात हो और ऐसा बिल्कुल आज वर्तमान प्रेजेंट टाइम में भी ऐसा भी हो तो इसमें रिपोर्टेड स्पीच के टेंस में कोई भी चेंजिंग नहीं करेंगे, क्योंकि आज भी कश्मीर भारत के उत्तर में है, कल भी था। ऐसा तो है नहीं ना कि आज भारत के उत्तर में ना होके आज किसी और डायरेक्शन में है, तो ये आज भी वैसा है, आज भी ये ये बात जो है ये रियल है। तो इसके टेंस में कोई भी चेंजिंग नहीं करेंगे। अगर इसके टेंस में हम चेंज करेंगे तो कुछ सेंटेंस ऐसा बनेगा कि he said that Kashmir was in the north of India, उसने बताया कि कश्मीर भारत के उत्तर में था, जबकि आज भी भारत के उत्तर में कश्मीर है, इसलिए इसके टेंस में चेंजिंग नहीं किया जाएगा। तो बनेगा हमारा sentence he said that Kashmir is in the north of India. तो ऑप्शन सी नहीं, ऑप्शन डी देखते हैं। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट है, he said that Kashmir is in the north of India.
चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन है he said Mohan has been living here since two thousand. ये देखिए रिपोर्टेड स्पीच का जो सेंटेंस है ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस है, और जब भी रिपोर्टेड स्पीच का sentence present perfect continuous tense में होता है तो direct से indirect speech में चेंज करने पर उसे पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस में चेंज कर देते हैं। तो देखिए कौन सा ऑप्शन पास्ट परफेक्ट का है, he said that Mohan है, ये बिल्कुल और इनकरेक्ट है क्योंकि इसमें हैज का यूज किया गया है। ऑप्शन बी जो है he said that Mohan had been living here, ये ऑप्शन सही होता लेकिन अगर यहाँ हियर को किस में चेंज कर दिया गया होता, देयर में होता भी ऐसा है। रिपोर्टेड स्पीच में जब भी हियर का यूज किया गया होता है तो उसे हम देयर में चेंज करते हैं, इसलिए ऑप्शन बी भी रॉन्ग है। चलिए ऑप्शन सी को देखते हैं। ऑप्शन सी है he said that Mohan had been living there, यहाँ पे हियर को देयर में चेंज किया गया है, बाकी सब कुछ सही है, इसलिए ऑप्शन सी हमारा करेक्ट है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन दिया she said you need not wait. यहाँ पे रिपोर्टेड स्पीच में जो वर्ब है ये नीड के यूज किया गया है, जो कि नीड एक सेमी मॉडल वर्ब होती है। जब भी रिपोर्टेड स्पीच में सेमी मॉडल वर्ब में नीड का यूज किया गया हो, ऑट टू का यूज किया गया हो, सॉरी ऑट टू करें, यूज टू का यूज किया गया हो या फिर डेयर का यूज किया गया हो, तो जब भी रिपोर्टेड स्पीच में सेमी मॉडल वर्ब नीड हुआ, डेयर हुआ, अगर इनका यूज किया गया हो तो रिपोर्टेड स्पीच के टेंस में कोई भी चेंजिंग नहीं करते हैं। इसलिए हमारा जो सेंटेंस होगा वो कुछ ऐसा होगा कि नीड जो होगा वो नीड में ही होगा, ना कि इसके साथ हम किसी वर्ब का यूज करके इसके टेंस में परिवर्तन करने की कोशिश करें। और यू जो है ये you second person का है, ये उसी तरह जैसे कि पिछले रूल्स में हम पिछले अभी एक्सरसाइज के क्वेश्चन में करते थे, तो बिल्कुल ये पुराने रूल के अकॉर्डिंग चेंज होगा। जो यू होगा, यू जो है ये सेकेंड पर्सन का एक प्रोनाउन है, तो यू जो है ये सेकेंड पर्सन का प्रोनाउन है, तो ये ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा, जबकि हमको कुछ ऐसा ऑब्जेक्ट दिखाई दे नहीं रहा है सेंटेंस में। सी साइड, इसके बाद हमको अगर कुछ ऐसा लिखा जाता she said to me, she said to him, she said to us, she said to them, तब हम उसके अकॉर्डिंग चेंज करते हैं, लेकिन कुछ ऐसा दिखाई दे नहीं रहा। तो एक बात याद रखिएगा कि जब भी रिपोर्टेड स्पीच में सब्जेक्ट के रूप में प्रोनाउन you का यूज किया गया हो और रिपोर्टिंग वर्ब में ऑब्जेक्ट दिखाई ना देता हो, तो उसमें हम ऑब्जेक्ट मी को ऑब्जेक्ट मान लेते हैं रिपोर्टेड रिपोर्टिंग वर्ब का। तो जब रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट हम मी मानेंगे तो यू मी के अकॉर्डिंग चेंज होगा, यू मी के अकॉर्डिंग चेंज होगा तो मी का सब्जेक्टिव केस आई होता है, जबकि ऑप्शन ए में लिखा है कि she said that she need not wait, तो ये बिल्कुल रॉन्ग है, इसलिए ऑप्शन बी जो है सी सैड that ये राइट होता है, जबकि नीडेड नहीं किया गया था। इसलिए ऑप्शन सी देखते हैं कि she said that I need not wait, ये ऑप्शन सी बिल्कुल राइट है, क्योंकि यहाँ पे आई जो है ये अब चेंज हो गया मी के अकॉर्डिंग, और बाकी जो सेंटेंस है इसके टेंस में कोई चेंजिंग नहीं की गई, इसलिए ऑप्शन सी बिल्कुल हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। तो आपको ये सीरीज कैसी लगी और आपने कितना स्कोर किया, जितना भी स्कोर किया होगा आप कमेंट में ज़रूर लिख के बताइएगा। और अगर आपको ये सीरीज अच्छी लगी हो, अगर ये नरेशन का एक्सरसाइज आपको अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.